हमारा पहला प्रश्न क्या है और कैसे इसको हम सॉल्व करें। तो देखिए क्वेश्चंस आपके बिल्कुल स्क्रीन पर है। लिखा गया उत्तर प्रदेश लेखपाल प्रश्नोत्तरी। क्वेश्चन पहला जो हमारा है, एक सिकंदरी गज में कितना इंच होता है? जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, जिन भाइयों ने मेरी क्लास दोनों इसके पहले देखी होगी, आप सबने यह क्वेश्चन जरूर पाया होगा। एक बात का ध्यान देना, जो पहले वाली वीडियो थी उसमें कुछ कमियां थी, लेकिन दूसरे वाले क्लास में जो एग्जैक्ट आंकड़ा होता है उसके साथ मैंने आपको दिया है, ठीक है। तो दूसरे वाली क्लास के एग्जैक्ट आंकड़े को आप ध्यान में रखते हुए पढ़ाई को आगे निरंतर बढ़ाइएगा। देखिए तो क्वेश्चन पहला क्या है कि एक सिकंदरी गज में कितने इंच होता है। आपने सुना होगा गजे सिकंदरी का नाम, ठीक है ना। तो दोस्तों गजे सिकंदरी क्या है, एक भूमि पैमाइश का जो है एक आंकड़ा होता है, ठीक है ना। तो सिक, जो सिकंदर शाह था, सिकंदर ने क्या किया, सिकंदर लोधी ने क्या किया था, भूमि पैमाइश के बारे में बहुत कुछ सुधार किए थे और सिकंदर ने ही दोस्तों ये जो है सिकंदरी गज चलाया था। तो क्वेश्चन बनता है एक सिकंदरी गज जो होता है वो कितने इंच का होता है, निन्यानवे इंच, छत्तीस इंच या 18 इंच या 30 इंच का होता है। ये सभी आंकड़े आपके सामने हैं दोस्तों। अगर हम देखें तो यहाँ जो पहला हमारा है निन्यानवे इंच, एक्चुअली कितना होता है, गट्ठे के बराबर होता है। 36 इंच बराबर दोस्तों क्या होता है, ये गज के बराबर होता है, ठीक है ना। फिर देखिए यहाँ दिया हुआ है 18 इंच दोस्तों, ये बराबर किसके होता है, हाथ के बराबर होता है। और यहाँ जो दिया है 30 इंच, यही होता है गजे सिकंदरी का जो मानक होता है, 30 इंच का होता है। आपसे पूछ सकता है कि एक गजे सिकंदरी में या एक सिकंदरी गज में कितने सेंटीमीटर होता है। आपको पता होगा कि एक इंच बराबर कितना होता है दोस्तों, 2.54 सेंटीमीटर के होता है। ये होता है एक इंच में। अगर इसी को क्या करना है आपको 30, अगर आप कर देंगे 30 गुणे 2.54 तो आपका आ जाएगा कि एक सिकंदरी गज में कितना सेंटीमीटर होता है। यह बात आप समझ लीजिएगा, ठीक है ना। तो दिया गया जो हमारा पहला प्रश्न है, पहले प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा, 30 इंच होता है एक सिकंदरी गज के अंदर, और बाकी एक गट्ठा में 99 इंच, एक गज में 36 इंच और एक हाथ में 18 इंच के होता है। आइए हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहां मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं और ये भी काफी अच्छा प्रश्न है, आ भी सकता है आपके उत्तर प्रदेश लेखपाल की परीक्षा में। अगर हम इस प्रश्न की बात करें, यहां देखिए पॉइंट मैंने क्या लिखा है, एक स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड बीघा, इस बात का ध्यान देना, बीघा का मानक हर जगह अलग-अलग होता है। मैंने कितनी बार आपसे बोल दिया है, कहीं 18 बिस्से का, कहीं 20 बिस्से का, कहीं 5 बिस्से का, और दोस्तों कहीं कहीं 12 बिस्से का होता है। लेकिन जो स्टैंडर्ड बीघा होता है, मैं इस शब्द पर बार-बार जोर दूंगा, जो स्टैंडर्ड बीघा होता है वो एक्चुअली में कितना होता है, वो हमारा 20 बिस्सा का होता है। ये बात आप नोटिस करिएगा। क्वेश्चन क्या है कि एक स्टैंडर्ड बीघा के विषय में सही कथन है, यह 55 गुणे 55 वर्ग गज का होता है।
यह 27,225 वर्ग फुट का होता है। यह एक सौ पैंसठ गुणे पैंसठ वर्ग फुट का होता है। यह 20 बिस्वा का होता है। तो ध्यान देना, अगर दोस्तों हम 55 गुणे 55 करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, 3025 वर्ग गज आएगा, जो कि दोस्तों क्या रहेगा, बिल्कुल ये सही हो जाता है। फिर अगर हम 27,225 वर्ग फुट, अगर हम इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ पैंसठ गुणे एक सौ पैंसठ का, कितना आएगा, 27,225 वर्ग फुट आ जाएगा। फिर यह क्या होता है, 20 बिस्वा के बराबर होता है, क्योंकि एक बिस्वा में कितना होता है, एक बिस्वा में होता है तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पांच वर्ग फीट होता है। अगर इसी को हम 20 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आपका निकल के आ जाएगा, 27,225 वर्ग फुट, यानी कि यह भी सही है। तो पहला भी सही, दूसरा भी सही, तीसरा भी सही और चौथा भी सही। तो केवल ए सही है, ए बी सी सही है, या कोई नहीं या सभी। तो ध्यान रखिएगा, इस दिए गए दूसरे प्रश्न में उपर्युक्त में से सभी ऑप्शन आपके क्या है, सही हैं, इस बात का गौर करिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि एक विश्वासी किसके बराबर होता है। दोस्तों ध्यान देना, विश्वासी मैंने बताया था आपसे, उनवासी, कचवासी, विश्वासी, बिस्सा। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्रीवियस क्लास देखिए, वहां कचवासी, विश्वासी, बिस्सा, ये सब आपको समझ में आ जाएगा। तो एक विश्वासी किसके बराबर होता है, क्वेश्चन ये पूछ रहा है। तो दोस्तों ध्यान देना, अगर हम विश्वासी की बात करें तो यहाँ जो पॉइंट दिया हुआ है, ये दिया हुआ है अड़सठ दशमलव छह आठ दो वर्ग फुट, बीस कंचवासी, सत्तर वर्ग फुट या उपर्युक्त में से कोई नहीं। दोस्तों ध्यान दीजिएगा आप लोग, जो एक विश्वासी होता है वो क्या होता है, इसमें देखिए पहला भी सही है और दूसरा भी सही है। जो एक विश्वासी होता है वो अड़सठ दशमलव जीरो छह दो के बराबर होता है और एक विश्वा-, विश्वासी में क्या होता है दोस्तों, ये होता है बीस कच-, कचवासी के बराबर होता है, ठीक है ना। क्या होता है, बीस कचवासी के बराबर होता है। अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, वो आ जाएगा एक बिस्सा का आपका तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पांच चला आएगा। इस बात का ध्यान दीजिएगा, ठीक है। इसमें यह भी सही, इसमें यह भी सही है। तो एक विश्वासी होता है six, sixty eight point zero six two वर्ग फीट के या बीस कंचवासी के बराबर होता है। प्रीवियस क्लास में आपको ये बताया गया होगा, इस बात का ध्यान देना, ठीक है ना। इसमें आपके दोनों क्या है, राइट आंसर हैं। चलिए हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। आप देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न भी काफी शानदार है, आप देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर चार है, प्रश्न संख्या चार। ग्रेन एक मध्यकालीन माप तौल की इकाई है। समझिए आप लोग, ग्रेन क्या है, मेडुअल टाइम में दोस्तों क्या था, ग्रेन आप जानते होंगे, तांबे का जीतल, चांदी का ग्रेन आपने सुना होगा, ठीक है ना। ये मध्यकालीन दिल्ली सल्तनत के शासकों ने चलाया था इसको, ग्रेन और जीतल को। तो आप जानते हैं जो ग्रेन होता है, टका, जीतल, ग्रेन, जो दोस्तों ग्रेन होता है एक्चुअली वो क्वांटिटी जो मापने मापने की इकाई होती है, ये द्रव्यमान को मापता है, भार को मापता है। तो ग्रेन एक मध्यकालीन मापतौल की इकाई है। एक ग्रेन कितने ग्राम का होता है दोस्तों? तो ध्यान देना, क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, एक ग्रेन कितने मिलीग्राम का होता है या कितने मिलीग्राम के बराबर होता है? 55 मिलीग्राम के बराबर होता है या 56 मिलीग्राम के बराबर होता है या फिर 64 मिलीग्राम के बराबर होता है या फिर 50 मिलीग्राम के बराबर होता है। आप सभी के कमेंट्स मैं अच्छे से देखता हूं, मैंने रिप्लाई भी किया होगा बहुत सारे लोगों का, वो आपको पता है। तो ध्यान देना, कोई डाउट अगर लगता है आपको तो कमेंट जरूर किया करिए। दोस्तों ध्यान देना, एक जो ग्रेन होता है वो चौंसठ मिलीग्राम के बराबर होता है, मध्यकाल की ये इकाई है मापने की, ठीक है ना। चौंसठ मिलीग्राम के बराबर एक ग्रेन होता है, ठीक है ना, इस बात का ध्यान देना। चलिए आगे बढ़ते आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो प्रश्न संख्या पांच, मापतौल विभाग का अंतरराष्ट्रीय मुख्यालय कहाँ है? जैसे होता क्या है कि हमको पता है कि एक किलोग्राम में हजार ग्राम होता है या एक कुंटल में सौ किलोग्राम होता है, एक लीटर में दोस्तों एक हजार एम एल होता है, या एक गैलन में तीन दशमलव सात आठ पांच लीटर के होता है, एक बैरल जो आता है बड़ा सा तेल वाला कंटेनर वह कितना एक सौ उनसठ लीटर का होता है। आखिर ये सब मान कहाँ तय होता है, कहाँ पता हुआ हमको कि एक किलोग्राम में हजार ग्राम से ऊपर नहीं होगा, ये कैसे पता? दरअसल सभी देशों का एक समूह है दोस्तों और उसका मुख्यालय पड़ता है रूस में। आपने सुना होगा रूस का जो पेरिस है वो रूस की कैपिटल है, और यही दोस्तों एक शहर है सेवरेस, क्या है? सेवरेस, और यही सेवरेस शहर में मापतौल विभाग का मुख्यालय है। ध्यान देना, जो आंकड़े तय होते हैं कि एक किलोग्राम में हजार किलोग्राम, ठीक है ना, जो सभी ये आंकड़े तय होते हैं ये सभी आंकड़े पेरिस के सेवरस में ही तय किए गए हैं। ध्यान देना, आपको पता होगा मापने की बहुत सारी इकाइयां होती हैं। आपको जानते हैं कि M K S metre kilogram second, F P S foot pound और second, S C G S C G S gram, centimetre gram और सेकेंड। आपको पता होगा कि ये मापने की तीन प्रमुख इकाइयां होती थी पहले, लेकिन उन्नीस सौ इकहत्तर में दोस्तों 1971 में यही सेवरेस में क्या हुआ था, मापतौल विभाग का मुख्यालय है, यही सभी देश इकट्ठा हुए और सबने क्या किया, एक स्टैंडर्ड इकाई बनाई जिसे कहते हैं एसआई सिस्टम। ये उन्नीस सौ इकहत्तर में यही सेवरेस में बनाया गया था। तो दिए गए प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा, पेरिस के सेवरेस में अंतरराष्ट्रीय मापतौल विभाग का मुख्यालय स्थित है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या है।
आमतौर पर भूमि पैमाइश में उपयोग में आने वाली गंट्री जरीब का मानक कितना होता है? देखिए, आप जानते हैं इंजीनियर चेन होती है, गंट्री जरीब होती है, साधारण जरीब होती है, ठीक है, बहुत चीजें होती हैं। जो स्टैंडर्ड हमारा जो माना गया है वो क्या है, गंट्री जरीब है। मैक्सिमम जो लेखपाल लोग होते हैं वो गंट्री जरीब के द्वारा ही मापन करते हैं, आसान होती है, इसमें सौ कड़ियां होती हैं, बताया था मैंने आप सभी को इसके पहले वाली क्लास में। अगर आपने जरीब नहीं पढ़ा है तो इसके पहले वाली क्लास में आप जरीब के बारे में पढ़ सकते हो। आमतौर पर दोस्तों जो जरीब का प्रयोग होता है वो कितनी होती है, बाईस गज की होती है कि छाछठ फुट की होती है, कि उसमें सौ कड़ी होती है, कि वह जो है बीस दशमलव एक एक छह आठ मीटर की होती है। जिसने क्लास पढ़ा होगा उसको अच्छी तरह से पता होगा कि एक गंट्री जरीब में क्या-क्या मानक होते हैं। जी हाँ दोस्तों, वह बाईस गज की होती है, इस बात का ध्यान देना। और वह कितनी होती है, वो छाछठ फुट की होती है और उसमें सौ कड़ियां होती हैं और वह क्या होता है, बीस दशमलव एक एक छह आठ मीटर की भी होती है। इसका तात्पर्य क्या है, इसमें ई सही होगा, यानी जरीब के विषय में सभी कथन क्या है, सही हैं। आप सभी के लिए मेरा प्रश्न ये है कि अगर जरीब में सौ कड़ियां होती हैं तो एक कड़ी, एक कड़ी बराबर कितना सेंटीमीटर के? आप सभी के सामने मेरा ये प्रश्न है कि एक कड़ी बराबर कितना सेंटीमीटर के। कमेंट बॉक्स में आप लोग इसका आंसर लिखिएगा और आंसर अगर आपका अच्छा रहेगा तो मैं आपको रिप्लाई जरूर दूंगा। आइए आगे बढ़ते हैं और चलते हैं अगले प्रश्न की ओर और देखेंगे हमारा अगला प्रश्न कौन सा है और किस प्रकार का प्रश्न है। दोस्तों अगला प्रश्न हमारा है कि एक किलोग्राम में कितना पाउंड होता है। देखिए आपने पढ़ा होगा जो मापने का पैमाना होता है वो अलग-अलग होता है। आपने सुना होगा एफपीएस का नाम। एफपीएस को एक्चुअली हम क्या कहते हैं, फुट पाउंड और सेकेंड कहते हैं। ये है एफपीएस, इसको हम ब्रिटिश सिस्टम भी कहते हैं। इसी का नाम क्या है, इसी का नाम ब्रिटिश सिस्टम भी है। इसको हम फुट पाउंड और सेकंड कहते हैं। क्वेश्चन क्या आपका पूछ रहा है कि एक किलोग्राम में कितना पाउंड होता है। देखिए जैसे हम लोग यहाँ पर मापने के, द्रव्यमान को मापने के लिए हम लोग किलोग्राम का प्रयोग करते हैं या ग्राम का प्रयोग करते हैं। इसी प्रकार से ब्रिटेन में, ब्रिटेन में द्रव्यमान को मापने की जो इकाई होती है वो पाउंड होती है। और ब्रिटेन के अनुसार फ्रांस में फ्रेंच सिस्टम चलता है। जैसे हमारे यहाँ किलोग्राम है तो फ्रांस में ग्राम में मापते हैं और ब्रिटेन में पाउंड में मापते हैं। तो दोस्तों जो पाउंड की बात मैं करता हूं कि एक किलोग्राम में कितना पाउंड होता है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया परीक्षा में, इसलिए यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ध्यान दीजिएगा कि जो एक पाउंड होता है, अगर एक पाउंड की बात करें तो एक पाउंड जो होता है वो point four five three six, four five three six KG के होता है, four five three six KG के होता है। और अगर बात करें ग्राम की तो four three, four five three into six, four five three in point six gram, यानी कि एक पाउंड में चार सौ तिरपन ग्राम होता है लगभग, और एक पाउंड में point four five three six kilogram होता है। इस बात का ध्यान देना। क्वेश्चन लेकिन क्या है, क्वेश्चन ये हमारा कि एक किलोग्राम में कितना पाउंड होता है, यानी एक किलोग्राम में कितना पाउंड होता है दोस्तों, तो ध्यान देना two point two zero five K G होता है एक्चुअली में एक आपके किलोग्राम में इतना पाउंड होता है। ध्यान देना, बताया गया होगा आपको कि एक किलोग्राम में हज़ार ग्राम होता है, एक क्विंटल में सौ किलो, सौ किलोग्राम होता है, एक मीट्रिक टन में हज़ार किलोग्राम होता है, यानी दस क्विंटल के बराबर होता है एक मीट्रिक टन। तो ये सारे पॉइंट्स आपने देखे होंगे। तो दिए गए प्रश्न का जो सही उत्तर होगा दोस्तों, वो सही उत्तर क्या हो जाएगा, आ, आपका दो दशमलव दो जीरो पाँच पाउंड एक किलोग्राम में होता है। जो हम लोग बर्थडे का केक खरीदते हैं वो केक एक्चुअली पाउंड में ही आता है, ना कि किलोग्राम में आता है। यह आपको ध्यान देना है, ठीक है ना। इसके साथ साथ द्रव्यमान के बहुत सारे मात्रक हैं, वो चर्चाएं आपसे क्लासरूम में होती रहेंगी, ठीक है ना। जैसे क्वेश्चन ये भी बन जाता है ना कि लीटर में क्या होता है, कि एक एक गैलन जो होता है वो बराबर कितना होता है, तो बताया गया आपको गैलन जो होता है वो लगभग होता है दोस्तों आपका तीन दशमलव सात आठ पाँच लीटर के होता है, यानी लगभग साढ़े तीन लीटर या पौने चार लीटर होता है एक गैलन में। एक्चुअली उस गैलन को हम यूएस गैलन कहते हैं। गैलन दो होता है, एक ब्रिटिश गैलन यानी यूके गैलन, एक होता है यूएस गैलन, ठीक है ना। जो हम लोग तेल इंपोर्ट करते हैं विदेश विदेशों से, जो खाड़ी देश से या अमेरिका से हम लोग कच्चा तेल मंगाते हैं, तो कच्चा तेल आता है बैरल में। आप बैरल का नाम जानते होंगे, एक बॉक्स होता है गोल सा, एक बॉक्स होता है और इसी में हम लोग तेल मंगाते हैं। ये एक्चुअली जो बैरल एक होता है ना, एक बैरल, ये बैरल कितना होता है, ये लगभग होता है एक सौ उनसठ लीटर के, ये इतने का होता है एक बैरल, और ये बराबर होता है बयालीस यूएस गैलन, बयालीस यूएस गैलन के होता है, लगभग 35 यूके गैलन का भी होता है। इस बात का ध्यान देना आप लोग। तो ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है, कई बार परीक्षा में पूछी गई है, और दोस्तों इसको आप अच्छी तरह से देख लीजिए, ठीक। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। एक औंस में कितने ग्राम होता है? बहुत चैलेंजिंग क्वेश्चन दोस्तों है कि जो एक औंस होता है वो कितने ग्राम का होता है। जो औंस है, देखिए औंस, ग्रेन, ठीक है ना, ये सब जो इकाइयां हैं, ये सब इकाइयां मध्यकाल की ही हैं। तो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि जो एक औंस होता है, एक्चुअली एक औंस कितने, कितने ग्राम का होता है, क्वेश्चन ये पूछ रहा है। ऑप्शन है 20 ग्राम, 28 ग्राम, 30 ग्राम या 25 ग्राम। सोचिए कि एक जो औंस होता है कितना होता है। जानकारी के लिए मैं आपसे कह दूं, जो आपका एक औंस होता है वो लगभग 28 ग्राम का होता है।
ठीक है ना, कितना होता है? 28 ग्राम का, और लगभग 16 औंस में हमारा एक पाउंड बन जाता है, इस बात का भी ध्यान दीजिएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़ेंगे हम, ठीक है ना, यानी कि 16 औंस में एक पाउंड बनता है, इस बात का भी ध्यान दीजिएगा। आगे आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या है कि मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है। यहां देखिए मैं तापमान की बात कर ली है, यानी कि टेम्परेचर की। क्वेश्चन क्या है कि बॉडी का टेम्परेचर कितना होता है। दोस्तों ध्यान देना, जो शरीर का तापमान होता है सेल्सियस, फ़ारेनहाइट, केल्विन में डिफरेंट डिफरेंट होता है। क्वेश्चंस भी कभी-कभी डिफरेंट ही पूछता है, कभी-कभी तापमान को चेंज करने का फार्मूला पूछता है, यह भी जान लीजिए। तो दोस्तों फार्मूला जो होता है सेल्सियस का केल्विन में, केल्विन का सेल्सियस का, ये सब जो होता है ना, एक सिंपल सा आप लोग याद कर लीजिए, C upon five is equal to F minus thirty two upon nine. कभी भी अगर पूछता है सेल्सियस का फ़ारेनहाइट में, फ़ारेनहाइट का सेल्सियस में, तो आप इस तरह से निकाल सकते हो। या अगर मान लीजिए केल्विन का दिया गया है और आपसे क्या पूछ रहा है, पूछ रहा है आपसे सेल्सियस में दोस्तों, तो क्या करेंगे, केल्विन और सेल्सियस को आप जोड़ देंगे, वो अपने आप आपका निकल जाएगा। ठीक, तो ध्यान दीजिएगा, अगर हम बात करते हैं यहाँ पर मनुष्य के शरीर के तापमान की, तो बॉडी का जो तापमान होता है वो 36.9 होता है। टेम्परेचर बढ़ सकता है, ध्यान देना, बढ़ सकता है इसके ऊपर, ठीक है। जो मानक होता है वो आपका तापमान कभी भी 40 के ऊपर नहीं जाता है, जान लीजिए 43 तक उसका जो मानक होता है, स्टैंडर्ड वही होता है, यानी पूरा जो पूरा स्केल होती है वो 35 से 43 तक होती है, तो तापमान इसके बीच में ही रहेगा। वैसे भी तापमान 36 के ऊपर जाता है, 37, 38, तो आदमी क्या होता है, उसको फीवर होता है, ठीक है। तो ये राइट है दोस्तों। फिर देखिए 98.6, ये भी सही है, ये फ़ारेनहाइट में क्या है, सही है। और 310 केल्विन, ये केल्विन में सही है, यानी यहां पर तीनों सही हैं, 1, 2 और 3। तापमान केल्विन में कुछ और, सेल्सियस में कुछ और, और फ़ारेनहाइट में कुछ और होता है। ये पॉइंट्स आप देख सकते हो, ठीक है ना। इसमें तो क्या है, इसमें उपर्युक्त में से सभी सत्य है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन क्या हमारा है, पीको का वास्तविक मान कितना होता है। दोस्तों बहुत शानदार क्वेश्चन है कि पीको का वास्तविक मान कितना होता है। मैंने आपसे कहा था कुछ आपको मैं ट्रिक्स बताऊंगा और उन ट्रिक्स के द्वारा इसको आप आसानी से कर ले जाएंगे। क्वेश्चन देखिए कि एक पीको का वास्तविक मान कितना होता है। अब हमको समझना पड़ेगा कि यार वास्तव में कितना होता है पीको का मान। अगर हम पीको के वास्तविक मान की बात करें, देखिए तो दोस्तों इसके लिए कुछ करना, करना होगा आप लोगों को। दो चीजें होती हैं, इसको हम कहते हैं घातांकी मात्रक। घातांकी जो मात्रक होता है वो दो तरह से होता है, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। घातांकी मात्रक एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव होता है, एक धनात्मक और एक ऋणात्मक होता है। इस बात पर गौर करिएगा, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव होता है। पहले हम बात कर लेते हैं धनात्मक की।
देखिए पहले हम बात करते हैं पॉजिटिव की, फिर बात कर लेंगे हम यहीं पर नेगेटिव की। देखिए दोनों इंपॉर्टेंट है और दोनों क्वेश्चन मैं दे सकता दिया हूं आप लोगों को, एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव। अगर हम पॉजिटिव की बात करें दोस्तों, पॉजिटिव, ठीक, इसको समझ लीजिएगा आप लोग। तो इसको हम कैसे लिखते हैं, देखिए ये होता है exa, peta, tera, giga, mega, kilo, hecto, deca. देखिए कुल मिलाकर के इतना मानक हुआ आपका, ठीक है ना, इतना मानक हो गया कुल मिलाकर के। क्या क्या हुआ, exa, peta, tera, giga, mega, kilo, hecto और डेका। देखिए कुछ नहीं करना आपको, जो पहला दोस्तों होता है एक्सा की वैल्यू 10 टू दी पावर 18 होती है, 10 घाते 18 होती है, ये एक्सा की वैल्यू है 10 घाते 18। क्लियर। अब जितना आप आगे बढ़ोगे वैल्यू जो पावर सिस्टम है, पावर में आप तीन तीन कम करोगे। तो अगर हम जाएंगे पेटा की ओर तो पावर में 3 करेंगे तो 10 टू दी पावर 15, आगे देखिए 10 टू दी पावर 12, फिर 10 टू दी पावर 9, मेगा में 10 टू दी पावर 6, किलो में 10 टू दी पावर 3। जब पावर में आपको 3 मिल जाएगा तो केवल एक एक घटाना है, तो डेका में 10 टू दी पावर 2 हेक्टो, उसके बाद दोस्तों डेका में 10 टू दी पावर 1। ये देख लीजिए आप लोग, यानी इस तरह से इसको किया गया है। क्लियर। तो exa, peta, tera, giga, mega, kilo, hecto, deca, यह है पॉजिटिव यानी धनात्मक घातांकीय मात्रक। पहला जो एक्सा है उसकी वैल्यू आपको याद करनी है 10 घाते 18, बाकी जितना आगे बढ़ेंगे वैल्यू में तीन तीन घटाएंगे। अब कुछ लोगों का ये होता है दोस्तों कि उसको हम याद नहीं कर पाते, सर कुछ तरीका बताइए। तो मैं आज आपको ऐसी ट्रिक्स बताऊंगा, उस ट्रिक्स के द्वारा जीवन भर इसको आप नहीं भूल पाएंगे, इस बात का ध्यान देना। देखते रहिए दोस्तों आगे। देखिए इसकी ट्रिक्स क्या है। इश्क पे तेरा जीजा मेगा को किलो हेक्टो देगा। इसकी ट्रिक है, इश्क पे तेरा जीजा मेगा को किलो हेक्टो देगा। जहां एक्सा लिखा है वहां इश्क लिख लो, इश्क से एक्सा, पे से पेटा, तेरा से टेरा, जीजा से गीगा, मेगा से मेगा, किलो से किलो, हेक्टो से हेक्टो, देगा से डेका। ऐसी ट्रिक केवल आपको आर कुमार सर ही बता सकते हैं, इस बात का ध्यान देना। और ऐसी ऐसी ट्रिक बताऊंगा दोस्तों कि मजा आएगी पढ़ने में और जीवन भर आपको याद रहेगा। तो ध्यान देना, इश्क पे तेरा जीजा मेगा को किलो हेक्टो देगा, इश्क से एक्सा, पे से पेटा, तेरा से टेरा, जीजा से गीगा, मेगा से मेगा, किलो से किलो और हेक्टो हेक्टो डेगा से डेका होता है। ये द, ये ध्यान देना, ये कौन सिस्टम है, ये पॉजिटिव है, धनात्मक घातांकी मात्रक है, कभी ना भूलने वाला। अगर एक बार इसको आप लिख लीजिए, लिख करके एक दोबारा पढ़ लीजिए। आइए आगे बढ़ते हैं नेगेटिव की ओर। दोस्तों यहाँ क्या होता है, यहाँ सेम रहेगा, बस केवल पावर सिस्टम में तीन तीन कम करना जो है माइनस कर देना है बस। देखिए कैसे दोस्तों, एट्टो, किसी व्यक्ति का नाम है एट्टो, तो एट्टो आया फेमटो लाया। जब एट्टो आया तो क्या लाया, फेमटो लाया। फिर पीको ने, जो पीको उसका दोस्त है, क्या करता है, पीको ने नैनो दिखाया। एट्टो आया, फेमटो लाया, पीको ने नैनो दिखाया, माइक्रो गया दिल्ली, कहां गया माइक्रो, दिल्ली, और माइक्रो गया दिल्ली, वहां उसे मिली, वहां उसे मिली, हो गया। ध्यान देना, जब उसको मिल गई तो क्या हुआ, वहां उसे मिली, हो गया सेंटी, हो गया सेंटी और आ गया डेसी। देखिए एट्टो आया, फेमटो लाया, पीको ने नैनो दिखाया, माइक्रो गया दिल्ली और वहां उसे मिली, हो गया सेंटी और आ गया डेसी। अब देखिए कैसे इसको समझेंगे आप कि क्या सही क्या नहीं। दोस्तों पहला क्या है, पहला आपका है एट्टो। एट्टो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ten to the power minus eighteen, सब सेम रहेगा, बस केवल घात में लगाएंगे माइनस। तो एट्टो आया, क्या लाया, फेमटो लाया। यहां लिख देंगे आप लोग फेमटो, स्मॉल रहता है, इसको फर्मी भी बोलते हैं। Femto ten to the power minus fifteen. फिर दोस्तों पीको है तो पीको, फिर क्या है, पीको हो जाएगा, value ten to the power minus twelve. फिर क्या है, नैनो दिखाया, तो नैनो की value ten to the power minus nine. फिर क्या है, माइक्रो गया दिल्ली, तो माइक्रो की value ten to the power minus six, और वहां उसे मिली, तो मिली की वैल्यू कितनी हो गई, ten to the power minus three. अब आपको वैल्यू में माइनस थ्री मिल गई है, तो वैल्यू में केवल आप एक घटाओगे तो हो गया सेंटी। तो सेंटी का कितना हो जाएगा भाई, दस घाते माइनस दो, और आ गया डेसी यानी घर आ गया दस घाते माइनस एक। ध्यान दीजिएगा, इसके द्वारा आप घातांकी सिस्टम जो है कभी भूल नहीं पाओगे, इसको नोट कर लो आप लोग। अगर हम देखें प्रीवियस प्रश्नों की बात करूं तो एक पीको का वास्तविक मान कितना होता है। दोस्तों यहाँ पीको पूछा गया है, अगर पीको के मान की बात करूं तो आप देख सकते हो ये रहा पीको की वैल्यू, ये रही वैल्यू पीको की, आप देख सकते हैं कितनी वैल्यू आएगी पीको की, दस घाते माइनस बारह। यानी दोस्तों ये क्या हो गई, पीको की वैल्यू है, और किसकी वैल्यू है ये, नैनो की वैल्यू है। ये किसकी वैल्यू है, ये माइक्रो की वैल्यू है। दोस्तों ये किसकी वैल्यू है, ये फेमटो की वैल्यू है। तो यहां जो सही उत्तर आपका कितना हो जाएगा, ये दस का ए वाला सही उत्तर है। फिर देखिए आगे बढ़ेंगे, अब आगे है कि एक बीघा में कितने डेसिमिल होता है। दोस्तों एक बीघा में कितने डेसिमिल होता है आपका ये पॉइंट देखिए दिया गया है। अगर हम इस पॉइंट्स की बात करें तो पहले कुछ पॉइंट्स आप लोग समझ लीजिए, उसके बाद देखिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों क्या करना है कि एक बीघा जो होता है, एक बीघा में कितना डेसिमिल है ये पॉइंट जानना है। तो सबसे पहले आप ये जानिए कि जो एक डेसिमिल होता है, यानी कि एक डेसिमिल के अंदर जो एक डेसिमिल है, एक डेसिमिल के अंदर कितना हेक्टेयर होता है, सबसे पहली बात। तो दोस्तों एक डेसिमिल के अंदर क्या होता है, वो लगभग होता है आपका 0.004 हेक्टेयर। देखिए पॉइंट्स को मैं यहां पर नोट कर लेता हूं ताकि आपको आगे समस्या ना हो। तो दोस्तों एक जो डेसिमिल होता है वो कितना होता है, वो 0.004 हेक्टेयर के होता है, या कह सकते हैं कि 40 स्क्वायर मीटर बराबर होता है एक डेसिमिल। और जो बीघा का मानक होता है वो क्या होता है दोस्तों, कहीं कहीं होता है कि 200 यानी एक बीघा में 0.25 हेक्टेयर, या कहीं कहीं क्या होता है 0.2, अ, अ, 252 हेक्टेयर, या कहीं कहीं दोस्तों क्या होता है 0.
0.253 हेक्टेयर, यानी कि बीघा का मानक अलग अलग होता है, लेकिन जो स्टैंडर्ड बीघा है वो यहां पर दिया गया है। एक बीघा में 0.250 हेक्टेयर या 0.252 हेक्टेयर या 0.253 हेक्टेयर, इतना होता है एक स्टैंडर्ड बीघा में। अब ये भी हेक्टेयर है और ये भी हेक्टेयर है, तो जाहिर सी बात है अगर हम 0.205, 250 अपान 0 पॉइंट यानी हेक्टेयर में क्या करेंगे, इसको डिवाइड कर देंगे दोस्तों, तो क्या आ जाएगा आपका बासठ दशमलव पांच डेसिमिल। यानी एक बीघा में कितना होता है, बासठ दशमलव पांच डेसिमिल होता है। इस बात का ध्यान देना। और एक विशेष चीज और बताऊंगा अभी आप सभी को कि एक डेसिमिल में कितना स्क्वायर फीट होता है, अभी आगे जो प्रश्न आएगा तो वहां हम लोग हल कर लेंगे। तो ध्यान देना कि एक डेसिमिल में 0.004 हेक्टेयर और एक बीघा में 0.250 हेक्टेयर, इसको डिवाइड कर दिया कितना आ गया भाई हमारा, आ गया बासठ दशमलव पांच डेसिमिल एक बीघा में होता है। क्लियर? लेकिन अगर मान लीजिए जो बीघा है दोस्तों, अगर मान लीजिए बीघा हमारा कितना है 0.250 हेक्टेयर का है, तो हमारा ये सही होगा। अगर हमारा जो बीघा है वो 0.252 हेक्टेयर क्या है तो इसमें ये सही होगा। अगर बीघा हमारा 0.253 हेक्टेयर का है तो क्या होगा हमारा, ये सही होगा। ध्यान देना, लोगों के कमेंट्स के अनुसार लोगों ने बताया कि बीघा अलग अलग होता है और उसी आधार पर मैं यहाँ पर बता रहा हूं आपको। अगर मान लीजिए आपका बीघा इतना बड़ा होगा तो राइट आंसर आपका आ जाएगा बासठ दशमलव पांच डेसिमल। अगर आपका बीघा 0.252 हेक्टेयर का होगा तो आपका इतना सही होगा। अगर आपका बीघा 0.253 का होगा तो आपका ये सही होगा। लेकिन जो स्टैंडर्ड बीघे की बात है लगभग साढ़े बासठ डेसिमल होता है एक बीघा के अंदर। गौर करिएगा इस बात को। चलिए दोस्तों आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। और हाँ, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे, अभी आगे भी ये काम आएगा आप सभी के, ठीक है ना। यहाँ क्वेश्चन था कि एक बीघा में कितना डेसिमल होता है। आगे बढ़ते हैं, एक बिस्वा में कितना धुर होता है। भाई धुर की बात मैंने की थी, कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि सर धुर कितना होता है, धुर किसे कहते हैं, तो उसी के अनुसार मैंने यहाँ पर क्वेश्चन कराया है। एक बिसा में कितना धुर होता है दोस्तों, 20 धुर, 12 धुर, 15 धुर या 16 धुर। ध्यान देना, जो आपका बिस्सा होता है तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पांच, कितना होता है, थर्टीन, तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पांच फीट स्क्वायर के होता है। इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें 20 धुर होता है, ध्यान देना, इसमें 20 धुर होता है तो 20 धुर का एक बिस्सा होता है। अगर इसी को आप ना, इसी को आप गुणा कर देंगे ना 20 से, तो क्या हो जाएगा आपका, आसानी से आपका बीघा निकल के आ जाएगा। इस बात का ध्यान देना। तो तेरह सौ इकसठ दशमलव।
दो पाँच स्क्वायर फीट, यानी कि एक बिस्वा में 20 धुर होता है। इस बात का आप विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। अगर हम आगे बढ़ें तो देखिए कुछ पॉइंट्स यहां मैंने आपके लिए नोट कराए हुए हैं कि जो एक डेसिमल होता है चार सौ पैंतीस दशमलव जीरो छह वर्ग फीट, या इसको हम कह सकते हैं कि zero point zero zero four, अभी जो उसके पहले मैंने कराया था आप सभी को, इतना जो है हेक्टेयर का होता है, पॉइंट अभी कराया गया था आप सभी को इसके पहले। और जो एक गट्ठा होता है, गट्ठा जिसको कहते हैं निन्यानवे इंच, जिसको हम क्या कहते हैं, निन्यानवे इंच कहते हैं। एक गट्ठा जो होता है, अगर बात करें वर्ग फीट में, तो आठ दशमलव दो पांच वर्ग फीट का हमारा एक गट्ठा होता है। ध्यान दीजिएगा, डेसिमिल, हाथ, गट्ठा, धुर, ये सभी मात्रक हैं जमीन को मापने के। तो एक गट्ठा जो होता है वो आठ दशमलव दो पांच वर्ग फीट या निन्यानवे इंच का होता है, इसके पहले पढ़ा चुका हूं। फिर देखिए अब एक धुर कितना होता है दोस्तों, धुर की बात कर रहा हूं मैं, मेन हमारा यही है कि एक धुर बराबर कितना होता है। देखिए अगर हम धुर की बात करें दोस्तों, एक धुर बराबर क्या होता है, गट्ठा स्क्वायर। क्या होता है, एक गट्ठा स्क्वायर के एक धुर होता है। ध्यान देना, ये धुर को हम विश्वासी भी कहते हैं, हालांकि इसको मैं करा चुका हूं आपको पहले, लेकिन ध्यान देना धुर को हम क्या कहते हैं, विश्वासी भी कहते हैं। तो दोस्तों एक धुर क्या होता है, गट्ठा का स्क्वायर होता है। तो अगर क्या करेंगे, गट्ठा बराबर कितना होता है, आठ दशमलव दो पांच वर्ग फीट के। तो इसको जब हम गुणा करेंगे, वर्ग करेंगे, तो अड़सठ दशमलव जीरो छह दो पांच वर्ग फीट आता है। और एक बिस्वा में बीस धुर होता है दोस्तों। अगर क्या करेंगे, बीस गुणे हम क्या कर देंगे, अड़सठ दशमलव जीरो छह दो पांच कर देंगे, तो एक बिस्सा में तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पांच वर्ग फीट निकल करके आएगा। यानी जो एक बिस्सा है उतना इसमें इतना वर्ग फीट होता है, और एक बिस्वा में बीस धुर होता है। बीस बिस्वा बराबर एक बीघा, बीस बिस्सा बराबर एक बीघा। अगर हम क्या करेंगे दोस्तों, अगर बीस गुणे बीस बिस्वा होता है, अगर बीस गुणे तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पांच कर देंगे तो हमारा ये निकल के आ जाएगा वर्ग फीट में। इस बात का भी गौर करिएगा। फिर देखिए एक एकड़ क्या होता है, सौ डेसिमिल के होता है। एक एकड़ होता है सौ डेसिमिल के, इस बात का ध्यान दीजिएगा। और उसके बाद दोस्तों सौ गुणे क्या कर देंगे, चार चार सौ पैंतीस दशमलव छह, यानी इसको गुणा कर देंगे जितना वर्ग फीट दिया हुआ है, तो आपका निकल के आएगा कि एक एकड़ कितना वर्ग फीट का होता है, क्योंकि एक एकड़ में सौ डेसिमिल। तो क्या करना है आपको, सौ गुणे एक डेसिमिल जो है उसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका आंसर निकल के आ जाएगा फीट में। और अगर आपको निकालना है कि हाँ एक बीघा में कितना धुर होता है, तो दोस्तों ध्यान देना, सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस बटे क्या कर देंगे आप, चार सौ पैंतीस दशमलव छह कर देंगे, तो निकल के आएगा आपका धुर कि एक बीघा में कितना धुर होता है। इसको मल्टीप्लाई करके आप लोग आंसर दीजिएगा मुझे, ठीक है ना। तो डेसिमल देखा आप लोगों ने कि एक डेसिमल में कितना फीट होता है, ठीक है ना, इतना फीट है स्क्वायर फीट। अगर आपको बीघा का निकालना है तो इसको आप डिवाइड कर देंगे, कितना, इसको डिवाइड कर देंगे आप लोग चार सौ पैंतीस दशमलव छह में, तो निकल के आपका आ जाएगा कि बीघा में कितना डेसिमल होता है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब देखिए किस तापमान पर फ़ारेनहाइट और सेल्सियस दोनों बराबर, फ़ारेनहाइट सेल्सियस का दोगुना होता है। क्वेश्चन बहुत शानदार है कि किस तापमान पर, दोस्तों ध्यान देना, 160 डिग्री सेल्सियस जो होता है ना बराबर 320 डिग्री फ़ारेनहाइट के, 320 डिग्री फ़ारेनहाइट के, यानी कि आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा ये वाला। और माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस बराबर होता है माइनस फोर्टी डिग्री फ़ारेनहाइट के, ठीक है ना। यह भी इंपॉर्टेंट चीज है, इस बात का भी ध्यान देना, ठीक है दोस्तों। चलिए अगर हम आगे बढ़ें तो दोस्तों जो एक डिग्री सेल्सियस होता है वो बराबर कितना होता है, बत्तीस degree Fahrenheit, sorry zero degree Celsius बराबर बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट के होता है। यह भी इंपॉर्टेंट चीज है, इस पर भी गौर करिएगा आप सभी लोग, ठीक है ना। और एक डिग्री सेल्सियस बराबर कितना होता है, nine upon five degree Fahrenheit के। क्लियर, यह भी इंपॉर्टेंट पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो इसमें जो राइट आंसर होगा आपका तेरह का, वो क्या हो जाएगा, 160 डिग्री सेल्सियस पर क्या होता है, फ़ारेनहाइट उसका दोगुना होता है। चलिए आगे बढ़ेंगे दोस्तों, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। एक फैदम में कितना मीटर होता है? आपको पता होगा जो फैदम होता है ना, फैदोमीटर का जो एक स्टैंडर्ड पैमाना है फैदम। एक्चुअली क्या होता है कि फैदम या फैदोमीटर से क्या होता है, समुद्र की गहराई मापते हैं। तो समुद्र की गहराई को मापने के लिए फैदोमीटर का प्रयोग करते हैं और उसी फैदोमीटर में क्या होता है, एक आंकड़ा लगा होता है, एक पैमाना लगा होता है, और जिस पैमाने का मान, मानक पूछा गया है कि एक फैदम में कितना मीटर होता है। तो अगर मैं बात करूं एक फैदम में कितना मीटर होता है, तो दो मीटर या ढाई मीटर या फिर 1.8 मीटर या डी दिया हुआ है आपका एक हजार आठ सौ बावन मीटर। इसको मैं पहले क्लियर कर दूं दोस्तों, ये क्या है, ये है नॉटिकल मील, नाविक मील है, जिसमें जो पानी वाले जहाज होते हैं उनकी दो, जो समुद्री दूरी होती है वो इसमें हम मापते हैं, नॉटिकल मील में मापते हैं। ये तो वैसे भी गलत है, ये भी गलत है आपका, ये भी क्या है गलत है। जो इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा वो 1.8 मीटर होता है एक फैदम के अंतर्गत। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, जो आपका राइट आंसर होगा कितना हो जाएगा वो, वो हो जाएगा आपका लगभग जो है 1.8 मीटर के या 6 फीट भी होता है। इस बात का भी आप गौर करिएगा, लगभग 6 फीट होता है एक फैदम में या 1.8 मीटर होता है एक फैदम में। लेखपाल के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला आपके साथ मैं करा रहा हूं। देखिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है कि एक गीगा का मान कितना होता है। देखिए अभी इसके पहले मैंने बताया था आप सभी को एक्टो फेमटो इन सब के बारे में, तो वहीं से क्वेश्चन बन के आ रहा है कि एक गीगा की वैल्यू कितनी होती है। दस घाते अट्ठारह, दस घाते बारह, दस घाते नौ, दस घाते छह। कुछ नहीं करना आपको, बस वही सूत्र, इश्क पे तेरा जीजा, बस यही तो पूछ रहा है आपसे गीगा। तो ये पहला हो गया दस घाते अट्ठारह यानी कि एक्सा हो गया, पे से पेटा हो गया दस घाते पंद्रह, तेरह से क्या होगा तेरह, दस घाते बारह, फिर क्या बचा जीजा दोस्तों, तो गीगा दस घाते नौ, यानी जो आपका सही उत्तर होगा वो क्या हो जाएगा भाई, ten to the power nine metre के होता है एक गीगा के अंतर्गत। दोस्तों अगर प्रश्न आपको अच्छे लगे हों तो कमेंट जरूर करिएगा, जो पॉइंट नहीं समझ में आया है उसको भी आप कमेंट करिएगा, मैं आपके कमेंट को पढ़ करके आगे आपकी क्लास को और भी इंप्रूवमेंट करूंगा। आप सभी का धन्यवाद कि आप लोग इतनी देर से जुड़ करके क्लास का मजा लिए। और दोस्तों अगर आपको लेखपाल का बैच ज्वाइन करना है तो जो नंबर स्क्रॉल हो रहा है या फिर मैं आपको नंबर दे रहा हूं, क्या करना है आप सभी को दोस्तों, आपको क्या करना है, आपको ENTRY LEKHPAL लिख करके या लेखपाल ENTRY लिख करके केवल Whatsapp करना है सत्तासी तीन सौ साठ नौ सौ तैंतीस सत्रह। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको क्लास करना है तो आप खुद क्लास करिए और अपने आसपास के दोस्तों को बताइए कि target with Alok online institute में लेखपाल का बेहतरीन बैच चल रहा है। दोस्तों यहाँ पर कोई ऐसा नहीं, कोई बहकाने वाला काम, आपको टू द पॉइंट जैसे आपका टारगेट है, आपके टारगेट को ध्यान में रखते हुए शिक्षा आपको दी जाएगी। आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।